Hello students, myself CS Preeti Singh and आज का जो टॉपिक है वो है कि सीएस एग्जाम की एलिजिबिलिटी। It means अगर आप सीएस एग्जाम देना चाहते हो तो उसकी क्या रिक्वायरमेंट है, क्या एलिजिबिलिटी है। उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा कि आपको देना पड़ेगा एंट्रेंस। वो कब? अगर आप क्लास ट्वेल्थ के बाद डायरेक्ट सीएस ज्वाइन करना चाहते हो तो पहले आपको C S double E T का एग्जाम देना होगा, जिसका नाम है C S executive entrance test. Exam देने के बाद आप फिर सीएस का एग्जाम दे पाओगे जो कि सीएस एग्जीक्यूटिव है। परंतु अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखी है और आपके 50% मार्क्स है तो आपको एंट्रेंस नहीं देना, आपकी डायरेक्ट एंट्री सीएस एग्जीक्यूटिव में हो जाएगी। उसी के साथ साथ अगर सी एस डबल ई टी की बात करें तो उसकी क्लासेस जो है हमारे यहाँ पे प्रिपरेशन कराई जाती है हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ। आप ऑल ओवर इंडिया कहीं पर भी अगर फ्री क्लास लेना चाहते हो तो यूट्यूब से डेली क्लास होती है, आप फेस टू फेस करना चाहते हो तो दिल्ली लक्ष्मी नगर आ सकते हो। उसी के साथ साथ बच्चों अगर हम दूसरी बात करें, सेकेंड थिंग हम बात करें कि सी एस डबल ई टी क्या है, वो एक एंट्रेंस टेस्ट है जो कि इसके जिसके अंदर चार पेपर होते हैं, एमसीक्यू पैटर्न है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है। ये सारी जानकारी हुई सी एस डबल ई टी के लिए। सेकेंड लेवल होता है सी एस एग्जीक्यूटिव और लास्ट लेवल होता है सी एस प्रोफेशनल। आप अगर सी एस की किसी भी लेवल की किसी भी तरीके से कोई क्लास लेना चाहते हो तो हमारे यहाँ पे मल्टीपल डेमो LECTURES के साथ क्लास दी जाती है। आप पहले पढ़ सकते हो, समझ सकते हो, परख सकते हो और अपने भविष्य का एक सही चुनाव कर सकते हो बच्चों। तो ये थी आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन। और कहीं ना कहीं हर तरीके से हम सीएस की क्लासेस प्रोवाइड करते हैं, चाहे वो ऑनलाइन में हो चाहे वो ऑफलाइन में हो, व्हाट एवर भी, बस ज़रूरत है एक बार आपको कांटेक्ट करने की। सीएस कोर्स से कनेक्टेड बहुत सारी इंफॉर्मेशन डेली बेसिस आपको इसी चैनल के माध्यम से मिलती है, तो आप इस चैनल को तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। Thank you.